चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज फिर से समाकलन चैप्टर का बहुत ही शानदार और जानदार सवाल। आज का क्लास आपको बहुत पसंद आएगा, इस बात की मैं पूरी कोशिश करूंगा, क्योंकि मुझे मालूम है कि क्लास का मज़ा तभी है जब बच्चा क्लास को अंतिम समय तक देखे, और अंतिम समय तक देखने लायक आज सवाल भी मैं छांट छांट के लाया हूँ। जरा देखिए पहला सवाल कैसा है आपके लिए, जरा मुझे बताइएगा। दिया है sec square seven x plus two, इसी का हमें क्या करना है, इसी का हमें समाकलन करना है। तो भाई जाहिर सी बात है कि मज़ा तो आने वाला है। अब मैं देखिए इसको किस तरीके से बताता हूँ, जरा उसको आप फोकस करिएगा, ठीक है। मैं जिस तरीके से आपको बताऊंगा आप उसको फोकस करिएगा। जब लिख देगा प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए, तब जाके टी मान के हल करना है। जब ऐसा कुछ नहीं लिखेगा, सिर्फ कहेगा समाकलन करिए, तब आप मेरे तरीके से अभी इस तरीके से करिएगा, ठीक है। तो जब सीधे कहे कि समाकलन कीजिए तो करना कैसे है, ध्यान से देखिए, मैं बता रहा हूँ। सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन क्या होता है, सिर्फ टेन एक्स होता है, ठीक है। ये सूत्र आप दिमाग में रखिए। सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन क्या होता है बेटा, टेन एक्स होता है, ठीक है। चलिए अब sec square seven x plus two का समाकलन क्या होगा, tan seven x plus two होगा, ठीक है। सेक स्क्वायर क्या बन जाएगा, टेन, और ये जैसे है ये वैसे के वैसे ठीक नीचे आ जाएगा, इसमें कोई बदलाव नहीं होगा, ठीक है। यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया। अब क्या होगा, यक्स का जो गुणांक है ना, ये यक्स का गुणांक बटा के नीचे चला जाएगा, बस। यक्स का गुणांक कहाँ चला जाएगा, बटे के नीचे, ऐसे साथ, प्लस लास्ट में सी जोड़ देंगे, हो गया इसका आंसर, ठीक है। आपको नहीं समझ में आया, छोड़िए टेंशन, अभी मैं फिर बताऊंगा, आ जाएगा, बस देखते रहिए आप, ठीक है। दूसरा सवाल, sec square five x plus four, इसका समाकलन आपको करना है। चलिए इसका समाकलन करना है तो कोई बात नहीं। सेक स्क्वायर एक्स का समाकलन क्या होता है, टेन एक्स, तो sec square five x plus four का क्या होगा, tan five x plus four होगा। बस क्या लिखना है आपको, tan five x plus four, क्या लिखना है, tan Five x plus four. और बटा के नीचे क्या जाएगा? बटा के नीचे सिर्फ वो जाएगा जो यक्स के साथ गुणा के रूप में लिखा होगा, जान गए? तो बटा के रूप में क्या जाएगा? पाँच, बस जोड़ दीजिए सी, हो गया आंसर। अब इसी तरह का तीसरा सवाल मैं आपको बता रहा हूँ, Sec square three x minus two, इसका हमें क्या करना है? समाकलन। अब ये समझाया, आपका ये आंसर आ गया। अब इसका आंसर क्या आएगा? आपके मन में तो विचार आ रहा होगा ना कि सर इसका तो मैं कर लूँगा, कर लेंगे ना बिल्कुल, लेकिन मैं मानता हूँ कि आप इसको अभी फ़िलहाल नहीं कर पाएंगे, इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ। सेक स्क्वायर का क्या हो जाएगा? टेन हो जाएगा, tan three x minus two, बटा के नीचे कौन आएगा? जो यक्स का गुणांक होगा वही आएगा बटा के नीचे। यक्स के गुणांक तीन है तो बटा के नीचे तीन, लास्ट में सी, और ये हो गया हमारा आंसर। अब मैंने तो तीन सवाल बता दिया, अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या आप भी इस तरह का सवाल का उत्तर बता लेंगे, तो क्या बता लेंगे कि नहीं? comment में ज़रा लिख के बताइए, मैं देख रहा हूँ comment, लिख के बताइए, हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा आपसे? बिल्कुल हो जाएगा यार, कौन कहता नहीं हो पाएगा, हो जाएगा, एकदम टेंशन फ्री रहोगे तुम लोग। अब देखिए इसी के तर्ज पर, इसी के पैटर्न पर मैं आपको आगे का क्वेश्चन बताने का प्रयास कर रहा हूँ। <clears throat> ध्यान से आप देखिएगा, इसी का पैटर्न रहेगा। देखो sec square seven x plus nine, क्या इसका समाकलन आप कर लेंगे? चौथा सवाल है, क्या इसका समाकलन आप कर लेंगे? comment में लिखिए हाँ या ना, comment में लिखिए हाँ या ना, जो आपको आए वो आप लिखिए, कर लेंगे। अब मेरे आंसर से अपना आंसर मिला लीजिएगा। Sec square seven x plus nine का समाकलन होगा tan seven x plus nine, बटे में आएगा क्या कुछ? हाँ, यक्स के बगल में अगर कोई गुणांक है तो वो बटे में आएगा ऐसे, ठीक है, समझ गए? तो भाई साहब अब आपको लगता है कि आप इस तरह का सवाल कर लेंगे, और मुझे भी लगता है कि अब मुझे इस तरह का सवाल अब नहीं बताना चाहिए। अब मैं दूसरे तरह का सवाल आपको बताता हूँ, उस पे फोकस करिएगा। क्लियर? ए बेटा, अरे यार तुम्हें बता रहा हूँ। एक बात और बता दूं स्पेशल, अगर तुम इससे भी बढ़िया क्लास चाहते हो, जैसा पढ़ा रहा हूँ इससे भी बेटर क्लास चाहते हैं, तो आप मेरे साथ वीडियो कॉल वाले क्लास में जुड़िए। वीडियो कॉल पे जुड़ेंगे तो जैसे मैं बोल रहा हूँ, मैंने आपसे पूछा कि बताओ समझ में आया कि नहीं, तो आप बोल के बताओगे सर जी आ गया समझ में। कैसे हाल चाल होता फ़ोन पे, और हाल चाल ठीक है, क्या कर रहे हो, तो कहोगे ठीक है पढ़ाई कर रहे हैं। तो हम भी पूछेंगे ये समझ में आ गया, तो आप कहोगे हाँ समझ में आ गया। हमारा वीडियो कॉल क्लास इस तरह का होगा, ठीक है, एकदम ऑफलाइन से भी बेहतर है। तो एक बार अगर ट्राई करना, बिल्कुल पाँच छः दिन हम आपको फ्री पढ़ा देंगे, कोई चार्ज वार्ज नहीं लगेगा। ये फ़ोन नंबर लिख लीजिए, ये फ़ोन नंबर है, इसी पर आप व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल लिख करके भेज देना। लिख देना कि सर मुझे वीडियो कॉल क्लास लेना है, कब से आप पढ़ाएंगे, व्हाट्सएप पे लिख देना। चाहे तो डायरेक्ट फ़ोन करना, फ़ोन अगर उठ गया तो बात होगी, नहीं रिसीव हुआ फ़ोन तो बार बार मत कीजिएगा। आप व्हाट्सएप पर, ये नंबर व्हाट्सएप नंबर है, इसी पर लिख के व्हाट्सएप कर दीजिएगा कि सर मुझे आपका वीडियो कॉल वाला क्लास देखना है, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक, ज़रूर मैं आपको दिखाऊंगा। अब मैं आपको इसी कैटेगरी का दूसरा सवाल बताता हूँ, दिल थाम के बैठिएगा। चलिए अब कैटेगरी का दूसरा सवाल देखिए। देखिए अब अगर ऐसे एग्जाम में आ जाए sec square A x plus B, भैया ऐसा सवाल देख के डरिएगा मत, ऐसा सवाल देख के डरिएगा मत, हम हैं तो कोई नहीं गम है। ध्यान से देखिए, sec square A x plus B का सूत्र होगा tan A x plus B, एकदम उसी तरीके से यक्स के बगल में अगर कुछ है, <clears throat> यक्स के बगल में कुछ है तो बटे के नीचे आ जाएगा ऐसे, बस काम खत्म, ठीक है। अब ये ध्यान से देखो, एक और सवाल, ये बी एक्स प्लस सी है, इसका समाकलन क्या हो जाएगा, tan B x plus C, बटे के नीचे क्या आएगा, यक्स का जो गुणांक रहेगा वही बटा के नीचे आएगा, ऐसे हो गया, हो गया ना। अब बताइए हो गया, कोई दिक्कत हुआ आपको समझने में? ईमानदारी से बोलिएगा, कोई दिक्कत तो हुआ नहीं होगा, मुझे पूरा विश्वास है, क्योंकि मैं जानता हूं कि आपको समझ में आ रहा। सेक स्क्वायर अगर ऐसे रहे एक्स प्लस टू, हम्म, इसमें आप फंसिएगा, मुझे मालूम है। देखिए sec square x plus two का समाकलन क्या होगा, तो सिंपल है, वही होगा tan x plus two, tan x plus two होगा। यक्स के बगल में कुछ अगर रहता तो वो जाता बटा के नीचे, लेकिन यहाँ पर यक्स के बगल में कोई गुणांक है ही नहीं, तो जब यक्स के बगल में कुछ नहीं है तो बटे के नीचे कुछ नहीं लिखाएगा। ठीक है, यहाँ देखिए यक्स के बगल में बी था तो बटे में बी, यक्स के बगल में ए था तो बटे में ए, यहाँ यक्स के बगल में कुछ नहीं लिखा तो बटे में कुछ नहीं रहेगा। बस सिंपल सी बात है यार, क्या परेशान होते हैं आप। हो गया आंसर। ठीक है, पांचवा सवाल देखिए, sec square four minus three x, अब क्या होगा, अब क्या होगा भाई, अब तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई, अब क्या होगा, कैसे होगा, ये लफड़ा इधर चला गया। तो देखो <clears throat> डरिएगा मत, मैं हूं तो मेरा भरपूर फायदा लीजिए। मेरे चैनल पर अगर आप गलती से आ गए हैं तो छोड़ के जाएंगे नहीं, क्योंकि मैं आपको इतनी बढ़िया से बढ़िया ट्रेनिंग के साथ पढ़ाऊंगा कि आप कभी भूल नहीं पाओगे, ना मेरा पढ़ाया हुआ सवाल और ना ही मुझे। ठीक है, देखिए अगर ऐसा है तो इसका भी सूत्र क्या होगा, सेक स्क्वायर थीटा का सूत्र होता है टेन थीटा, तो इसका भी समाकलन होगा tan four minus three x, बटे में कितना आएगा, बटे में इस बार एक्स का गुणांक ही आएगा लेकिन चिन्ह के साथ आएगा, है माइनस तीन है ना, तो बटे में आएगा, यहाँ माइनस लगा दो, तीन यहाँ लगा दो, माइनस तीन, माइनस यहाँ भी रख सकते थे लेकिन यहाँ रखने से ज़्यादा अच्छा लगेगा यहाँ रखने से। ठीक है, समझे भाई। तुम्हारा अगर मन करता है तो यहीं डायरेक्ट ऐसे लिख दो, और अगर मन है तो यहाँ माइनस लगा के यहाँ तीन लिखो, प्लस सी, ये हुआ आपका आंसर। डरिएगा मत, हम बता रहे हैं। <clears throat> देखिए ये देखो, ये देखो चेला, sec square B minus A x, कहाँ चले गए बेटे? इधर देखो ना, तुम्हारा ध्यान बारिश होने लगा तो उधर चला गया। पक, इधर देखो, इधर देखो चला, sec square B minus A x का सूत्र है tan B minus A x होगा, ठीक है। बटा में क्या आएगा? बटा में माइनस ए आएगा, ऐसे माइनस ए प्लस सी, ये हुआ आपका आंसर, ठीक है। तो कोई लफड़ा नहीं मेरे भाई, बस तुम देखते जाओ समझते जाओ। इस बार तुम लोग इसका आंसर comment में लिखो। चलिए इसका आंसर comment में लिखिए। इसका आंसर क्या करेंगे आप? comment में लिखिए। आप इसका आंसर क्या करेंगे? comment में लिखिएंगे। मैं देखूंगा कि कितने बच्चे मेरी इस वीडियो का भरपूर फ़ायदा ले रहे हैं। अगर आपने फ़ायदा नहीं लिया तो आपसे बड़ा मूर्ख कौन है? कोई नहीं है, कोई नहीं। फ़ायदा लीजिए भाई, समाकलन चैप्टर अपने आप में महान है। तो अब आगे बढ़ते हैं, टाइप चेंज करेंगे। टाइप चेंज करेंगे, बहुत मज़ा आएगा मेरे भाई, बहुत मज़ा आएगा। देखो ऐसा सवाल आ गया, घबराना मत। अब कहोगे सो सिर्फ सेक वाला बता रहे हैं, कहाँ है? अरे सेक में ही तो दस तरह की वैरायटी है, वैरायटी जान लो, उसके बाद हम बदल देंगे, कोसेक में आ जाएंगे, टेन में आ जाएंगे। क्यों क्यों कुलदीप बोलना, जया comment नहीं कर रही हो। सेक स्क्वायर पाँच एक्स का सूत्र होगा टेन पाँच एक्स, एक्स के बगल में क्या है? पाँच है, तो बटे में आ जाएगा, ऐसे काम हो गया आपका, ठीक है। इसी चीज़ को ऐसे भी लिख सकते हैं, एक बटे पाँच यहाँ, टेन पाँच एक्स यहाँ, ऐसे भी लिखते हैं। चाहे आप ऐसे लिखिए चाहे ऐसे लिखिए, दोनों सही है, दोनों में गलती नहीं है, ठीक है। जो चीज़ ये है वही चीज़ ये है, इसको लिखने का दूसरा तरीका ये है, और कोई बात नहीं है। अब मैं आपको सवाल नंबर दो बताता हूँ। सेक स्क्वायर सेवन एक्स का समाकलन क्या होगा?
हो जाएगा टेन सेवन एक्स बटे बगल में क्या है, सात है, एक्स के बगल में सात है तो यहाँ एक बटे सात लिख दो, लास्ट में सी, और हो गया आंसर। अब कहोगे गुरुदेव समाकलन इतना आसान कैसे हो गया? अरे भैया आसान है, आपको पढ़ाने वाले उसको कठिन बना रखे हैं, पढ़ने वाले भी कठिन मान लिए हैं। सच बता रहा हूँ, बहुत आसान है, बहुत आसान है। हाँ आइए आगे, इसका देखिए, इसका देखिए आप, सेक स्क्वायर ए एक्स का समाकलन टेन ए एक्स होगा, क्या होगा, टेन ए एक्स। अब बटे में ए यहाँ लिखिए, चाहे यहाँ लिखिए, भी तो बटे में ए हुआ प्लस सी, ये हुआ आपका आंसर। अब मत कहना हमसे कि भाई समाकलन समझ में नहीं आता गुरुदेव। कोई लड़का मुझे फ़ोन करेगा तो ये कतई नहीं बोलेगा कि सर कठिन है। कठिन बोलोगे क्या? कठिन बोलोगे नहीं ना? ए सनी देओल इधर देखो, चौथे सवाल का उत्तर तुम लोग खुद मुझे बताओ comment में, इसका उत्तर comment में लिखिए। और हाँ एक बात और है, अगर आप चाहते हो कि मुझे comment ना करना पड़े सा, हम डायरेक्ट पूछें सेक स्क्वायर बी एक्स का समाकलन क्या होगा, और आप अगर मुंह से बोल सको इसी क्लास में कि सर इसका होगा इतना, तो कितना मज़ा आएगा, बहुत मज़ा आएगा। इसी नाते कह रहा हूँ, इसी नाते कह रहा हूँ कि आप हमारे साथ वीडियो कॉलिंग वाले बैच में जुड़िए। हाँ आप हमारे साथ वीडियो कॉल वाले बैच में जुड़िए, पचहत्तर पच्चीस इक्यासी अस्सी अड़तीस, ठीक है। इस बैच में जुड़ेंगे तो आपको बहुत बहुत सुकून के साथ वीडियो कॉल पे मैं आपको पढ़ाऊंगा। अब आप देखेंगे कि अब उसी में वैरायटी और ज़्यादा बढ़ जा रही है। ध्यान से समझिएगा वैरायटी किस तरह से मैं बढ़ा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। देखिए पहला सवाल, सेक स्क्वायर तीन बटे चार एक्स डी एक्स, इसका समाकलन कैसे होगा भाई? टेंशन तो हो ही गया होगा आपको, कैसे होगा? तो टेंशन दूर होगा चला, ध्यान से देखो। सेक स्क्वायर तीन बटे चार एक्स का क्या हो जाएगा, टेन तीन बटे चार एक्स, ठीक है। हाँ एक्स के बगल में जो है अगर बटा का चिन्ह है तो ये पलट जाएगा शुरुआत में, तीन बटे चार यहाँ हो जाएगा चार बटे तीन, बस काम खत्म।
दूसरा सवाल इसी तरह का देखो, सेक स्क्वायर पाँच बटे तीन एक्स, इसका समाकलन करना है तो क्या होगा, टेन पाँच बटा तीन एक्स होगा, ठीक है। और पाँच बटा तीन पलट के शुरुआत में लिख देंगे तीन बटे पाँच, ये हुआ आपका आंसर, ठीक है। टेंशन नहीं होना चाहिए क्योंकि नंबर ऑफ वैरायटीज मैं दे रहा हूँ। अब ये मत सोचना एक ही सवाल लेके दिन भर, अरे यार एग्जाम में कौन सा क्वेश्चन किस तरह चेंज होके आएगा कोई भरोसा है? किताब में दिया हुआ तो पूरा दुनिया यूट्यूब पे पढ़ा रही है, फोर कट का पढ़ा रही है, पढ़ लो। लेकिन जो हम चीज़ दे रहे हो पूरा लाइफ में आपको खोजते रह जाओगे, नहीं मिलेगा। ये देखो सेक स्क्वायर तीन एक्स बटे पाँच ऐसे है, ऐसे भी आता है। अब ये थोड़ा सा देखो अलग लग रहा होगा आपको, लग रहा अलग है, लेकिन अलग नहीं है, यही चीज़ है, यही चीज़ है भाई, बिल्कुल अलग नहीं है। अभी देखना मैं कैसे बताता हूँ, कैसे वो सेम है जैसा आप जानते हो। integration का सिंबल लग गया। अब देखिए सेक स्क्वायर हो जाएगा टेन तीन एक्स बटे पाँच और तीन बटे पाँच पलट के पाँच बटा तीन हो जाएगा बस, ठीक है ना। बस काम खत्म, बस काम खत्म। कहीं कोई लफड़ा है क्या? कहीं कोई लफड़ा दिखाई दिया? बिल्कुल नहीं दिखाई दिया। चौथे सवाल में देखिए sec square seven x upon nine है, ऐसे भी कभी आ जाता कोष्टक में, तो देख के घबराइएगा मत और ना देख के परेशान होइएगा। मैं हूँ तो कुछ नहीं है आपके लिए मैथ, ठीक है। बस आप देखो सेक स्क्वायर का सूत्र होता tan, sec square seven x upon nine तो tan seven x upon nine हो गया, ठीक है। अब जो सात बटे नौ है यहाँ बगल में आ जाएगा, शुरुआत में पलट जाएगा नौ बटे सात, लास्ट में सी जोड़ के आंसर लिखिए। सी क्यों जोड़ते हैं इसके बारे में भी मैं अपने पेड कोर्स में पढ़ाया हूँ, बताया हूँ। आप लोग भी आएंगे तो आप लोग को भी फिर से पढ़ा दूंगा, ठीक है। इसी नाते फ़ोन नंबर हमेशा देता रहता हूँ। अब मैं आपको दूसरे तरह ले चलता हूँ, दूसरी दुनिया में, सेक स्क्वायर की दूसरी दुनिया। ध्यान दो, sec square seven x plus nine upon two, आहा, ऐसा समाकलन आ जाए तो कैसा होगा भैया। हम तो डर गए, हम तो परेशान हो गए। आप भी मत डरना, आप परेशान मत होना, मैं उसका SOLUTION बता रहा हूँ। एम SOLUTION पर SOLUTION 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 है, बस आप देखते रहो, समझते रहो। देखिए कैसे होगा। Sec square seven x plus nine by two का समाकलन हो जाएगा tan seven x plus nine by two. अब बात यह है कि यहाँ क्या गुणांक क्या बनेगा, तो यक्स का गुणांक सात है, सात और नीचे का दो, सात और नीचे का दो यानी सात बटे दो। अपने मन में सोचो, लिखना नहीं है, मैंने तो लिख दिया, आपको लिखना नहीं है। ये सात बटे दो, सात बटे दो मन में सोचा, अब इसको पलट दो, दो बटे सात कर दो, तो ये शुरुआत में लिख देंगे बस, ठीक है, बस काम खत्म। आंसर आ गया मेरे भाई, आंसर आ गया, ठीक है। दूसरा सवाल देखो इसी तरह का, sec square three x plus five upon two, इसका समाकलन करना है। जादू की तरह एक सेकंड में उत्तर लाना है। तो भैया देखो एक सेकंड में कैसे उत्तर आएगा इसका, देखो बराबर चिन्ह, सेक स्क्वायर का क्या होता है, टेन होता है, tan three x plus five upon two, और ये तीन बटे दो है, यहाँ हो जाएगा दो बटे तीन, बस काम खत्म, काम खत्म, आंसर आ गया। कोई टेंशन नहीं है। अगर ऐसे सवाल बहुविकल्पी क्वेश्चन में आए तो आप डायरेक्ट ऐसे कर देना, टी मान के सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, टी मान के तब करिएगा जब लिख देगा प्रतिस्थापन विधि से समाकलन कीजिए। ऐसे जब लिखेगा तो टी मान के कीजिएगा, नहीं तो फिर ऐसे ही कीजिएगा। बहुविकल्पी क्वेश्चन आएगा ऐसे कीजिएगा, एनडीए का, आर्मी का, नेवी का देंगे, ऐसे ही करना है। बिहार बोर्ड वालों के तो बहुत बढ़िया है ये, बहुत बढ़िया। यूपी बोर्ड वालों के लिए भी अच्छा है। अब मैं आपको आपसे पूछता हूँ सवाल, अब आप ही बताइए इसका क्या होगा, आप ही बताइए इसका समाकलन, आप बताइए, comment में लिखिए उसका उत्तर, comment में लिखिए। मेरे साथ वीडियो कॉल पे आप जुड़ते तो आपसे मैं पूछ लेता कि इसका उत्तर बताओ, तो आप लोग बता देते। बहुत बच्चे बताते हैं जो पढ़ रहे हैं पहले से ना, वे लोग बताते रहते हैं कि इसका आंसर क्या होगा, मैं पूछता भी रहता हूँ तो काफ़ी मज़ा आता है, ठीक है। अब फ़ोन नंबर इसी नाते मैं बार बार दे रहा हूँ इस वीडियो में कि भाई ले लो, इस नंबर पे तुम फ़ोन करना, ठीक है। वीडियो कॉल पे पढ़ने के लिए नंबर पे कॉल कीजिएगा जब भी आपका मन करे। कॉल रिसीव नहीं होगा तो नाराज़ नहीं होना है, व्हाट्सएप पे लिख देना कि सर मुझे आपका वीडियो कॉल वाला क्लास लेना है, तो हम बात कर लेंगे या मेरे स्टाफ बात कर लेंगे, ठीक है। हम कॉल बैक कर लेंगे अगर नहीं फ़ोन रिसीव होता है, समझे भाई। फ़ोन रिसीव इस नाते कभी-कभी नहीं होता है कि मान लो कि मैं जिनका फीस लिया हूँ वीडियो कॉल बैच में टाइम हो गया, मैं उनको पढ़ा रहा हूँ, तो पढ़ाते समय न बात कर पाऊँगा न फ़ोन रिसीव कर पाऊँगा। और जो मेरे स्टाफ है वे भी वीडियो कॉल में बच्चों के साथ जुड़े रहते हैं, ठीक है, तो कुल मिला जुला के बात हो जाएगी, बस यही जान लीजिए। हम्म, अब ये आप इसका उत्तर comment में लिख दीजिएगा। ठीक है, अब मैं आपको दूसरे तरह का सवाल बताऊंगा, थोड़ा सा आ, मेरा आप सपोर्ट कीजिए। <clears throat> देखिए भयानक सवाल उसी तरह का रहेगा, सेक स्क्वायर पाँच माइनस तीन एक्स बटे चार। वाओ, यहाँ पे लफड़ा है, यहाँ पे लफड़ा है, बच्चों से गलती होगी, नंबर कटेगा, नहीं जानोगे तो कैसे होना है। सेक स्क्वायर इतने का टेन इतना ही होगा, टेन पाँच माइनस तीन एक्स बटे चार। अब यक्स का गुणांक माइनस में है तो यहाँ माइनस चिन्ह जरूर आएगा। अब ये तीन बटे चार है तो ये उल्टा कर दो इसका चार बटे तीन, बस बस बेटा बस, तुमको क्या ध्यान देना है, माइनस चिन्ह इसमें आएगा। क्यों? क्योंकि यक्स का गुणांक ही माइनस में है। समझ गए? अब तो कंफ्यूजन नहीं होगा, अब तो क्लियर कट हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। तो एक और सवाल इस तरह का हो जाए ताकि दिल में दिमाग में बैठ जाए। ठीक है, एक और सवाल, sec square A minus B x by पाँच। लो भाई, ये कैसे होगा, ये सवाल का कैसे होगा समाकलन? कुछ नहीं, सेक स्क्वायर जितना उतना लिख देंगे टेन के रूप में, tan A minus B x बटे पाँच। ठीक है, माइनस बी है इसका गुणांक तो यहाँ माइनस चिन्ह आएगा, बी बटे पाँच है तो उसका उल्टा पाँच बटे बी लिख दीजिए, बस काम खत्म, बात खत्म, सवाल सही, आंसर सही, नंबर मिलेगा एकदम, नंबर मिलेगा एकदम पावरफुल तरीके से। अब आप सोच रहे होंगे कि गुरुजी ऐसा कैसे हो पा रहा है, तो ऐसा हो पा रहा है, मैं इंटरनली टी मान के ही उसको कर रहा हूँ, बट मैंने आपको एक स्टाइल बताया कि भाई एग्ज़ाम में टाइम नहीं है तो फालतू टाइम गंवाने की क्या ज़रूरत है, सही से अपना काम कीजिए। अब आप एक और चीज़ ध्यान से देखो, मेरे साथ जुड़ के पढ़ने का क्या फ़ायदा है? मेरे साथ जुड़ के पढ़ने का फ़ायदा यही है कि आप जब भी आ, समाकलन करने बैठेंगे तो पहले मेरी याद आएगी, उसके बाद कुछ आएगा तो आएगा, नहीं तो सबसे पहले मेरी याद आएगी और मेरे द्वारा बताए गए तरीके आपको याद आएंगे। ठीक है, तो एक नई वैरायटी को मैं आपको सिखाना चाहता हूँ, ई की पावर थ्री एक्स का समाकलन कीजिए।
चलिए इसका समाकलन कैसे होगा ध्यान से देखिए। बड़ा ही मज़ेदार सवाल है, बहुत मज़ेदार है, सच में बता रहा हूँ। इतना आसान समाकलन का कोई सवाल नहीं है जो एक नंबर दो नंबर में एग्जाम में आए। इसके लिए क्या होगा, इसका समाकलन यही सूत्र होता है, सूत्र इसका होता ही नहीं है। ई के पावर एक्स का समाकलन ई के पावर एक्स होता है, बदलता नहीं है, ठीक है। तो ई की पावर थ्री एक्स का ई के पावर थ्री एक्स ही होगा बस। हाँ, अब क्या है, एक्स के बगल वाले को बटे के नीचे लिखेंगे। एक्स के बगल में क्या तीन है, तो वहाँ एक बटे तीन यहाँ पे बस प्लस ही हो गया आंसर। अब अगर मैं आपसे पूछूं ई की पावर एट एक्स का, तो आप बता लेंगे, बिल्कुल बता लेंगे, आपको तो टाइम लगेगा नहीं अब बताने में। ई की पावर थ्री एक्स का क्या हुआ, ई की पावर थ्री एक्स बटे तीन। ई की पावर एट एक्स का क्या होगा, ई की पावर एट एक्स बटे में एट, बटा के नीचे एट, ठीक है। चलिए हम अगला सवाल देखते हैं बेटा। चलिए देखिए आगे का जो इसका हमारा प्रोसेस है बड़ा ही बढ़िया है। ई की पावर आठ एक्स का ई की पावर आठ एक्स होगा, बटे में कितना आएगा, जितना एक्स के बगल में है वही बटे के नीचे जाएगा, एक बटे आठ, बस काम खत्म, काम खत्म आपका, ठीक है। कितना शानदार चल रहा है ये। अब मान लो इसी तरह ई की power three x plus two रहेगा, इसका समाकलन कैसे होगा? तो घबराने और डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इसके अंदर भी आपको उसी तरह का कॉन्फिडेंस आएगा। ई की power three x plus two का ई की power three x plus two ही है, बटे में कौन सा आएगा, जो एक्स का गुणांक होगा, एक्स का गुणांक तीन है तो बटे में तीन, बस काम खत्म, सी जोड़ दो, आंसर हो गया। चौथा सवाल आपसे पूछ रहा हूँ, ई की power a x plus b है, इसका समाकलन क्या होगा? तब तो आप समझ गए, बता देंगे उत्तर, बता देंगे ना, वेरी गुड। तो क्या होगा, ई की power a x plus b का ए एक्स प्लस बी ही होगा, बट बटा में कौन आएगा, बटे में ये आएगा, बस काम खत्म मेरे भाई, काम खत्म। हाँ, अब आपको अगला सवाल बता रहा हूँ भाई, अगला सवाल तुम देखो, ई की पावर माइनस तीन एक्स प्लस दो है, ऐसे में क्या होगा, ऐसे में क्या होगा, कुछ नहीं, वैसा ही होगा, इसका समाकलन यही होगा, ठीक है। बटे में कौन आएगा, बटे में आएगा यक्स का गुणांक माइनस तीन है तो ऐसे आएगा एक बटे में माइनस तीन, ठीक है, प्लस ही ये हो गया आपका आंसर। पांचवा सवाल देखिए आप, ई की पावर थ्री एक्स अपान टू ऐसा है, ऐसा है तो कैसा लफड़ा है, ऐसा है तो कैसा लफड़ा है, बोलिए ना, बहुत मज़ेदार है ये भी। देखिए ई की power three x upon two का वही होगा, यहाँ क्या आएगा बगल में, अब यहाँ तीन बटे दो, जब बटा का चीज़ रहता है घात में तो वो पलट जाता है, यानी ये तीन बटे दो है तो यहाँ उल्टा कर दीजिए, दो बटे तीन कर दीजिए, बस काम खत्म। लूट लिया आज आपने, सारा उत्तर आपने लूट लिया। अगर आप इसको दोबारा देखेंगे या कॉपी में नोट कर लेंगे ना, तब एक निगाह से देखेंगे यार हर सवाल का उत्तर एक सेकंड में, हर सवाल का उत्तर आपका एक एक सेकंड में आ रहा है। कितनी अच्छी बात है, कितनी बड़ी बात है यार कि आप समाकलन जैसे चैप्टर का सवाल एक एक सेकंड में, आधे आधे सेकंड में अगर कर सकते हो तो कितनी बड़ी बात है, कितनी सोचने वाली बात है <clears throat> कि भाई इतना बड़ा चैप्टर, इतना कठिन चैप्टर आपके लिए अब एक सेकंड का काम हो रहा है, तो बड़ी अच्छी बात है ना, अंदर से खुशी तो मिलेगी। क्यों खुशी गुप्ता, हमारी एक स्टूडेंट है खुशी गुप्ता, ई की power three upon two x plus nine, आय हा, ये देखिए, ये देखिए सवाल का लेवल अपने आप में बढ़ रहा है, लेकिन हमारा कंसेप्ट वही रहेगा, वही रहेगा, वही रहेगा। कैसे? ई की power three x plus three upon two x plus nine का three upon two x plus nine ही होगा। यहाँ क्या आएगा, एक्स का गुणांक तीन बटे दो है तो ये हो जाएगा दो बटे तीन, बस। यहाँ लास्ट में सी जोड़ो, आंसर ले लो, ये कोष्टक में है तो कोष्टक में बंद कर दो, बस काम खत्म भाई, लफड़ा है ही नहीं। ये जो नौ है ये नौ का नहीं कुछ होगा, यक्स का गुणांक देखा जाता तीन बटे दो है तो पलट देंगे दो बटे तीन। अब आप सातवें सवाल का उत्तर मुझे बताना, बताना मुझे, वाइट कलर में लिख रहा हूँ घात।
चलिए मेरे मित्रों, मेरे छात्रों, इसका उत्तर comment में लिख पा लिख पाएंगे कि नहीं लिख पाएंगे? नहीं लिख पाएंगे तो भी आप लिखने का प्रयास कीजिएगा। इसका उत्तर कौन कौन जान गया, कम से कम ये बात तो लिख दो कि सर मेरा हो जाएगा या मैंने कर लिया, सर मैं इसका उत्तर बता दूंगा, ऐसा करके आप comment में लिख दीजिएगा। क्लियर? तो बेटा यार तुमसे एक बार फिर से मैं पूछूंगा, कैसा लग रहा है आज का ये स्वाद, मेरे इस क्लास का आनंद आपको कैसा लगा? बढ़िया लगा कि बहुत बढ़िया लगा कि किसी लायक नहीं था? ईमानदारी से लिखना comment में। आज मैंने आपको क्या सिखाया? आज मैंने आपको ये सिखाया सेक स्क्वायर ए एक्स। अब मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, अगर इस होमवर्क को करने में आप सफल रहे सफल रहे तो दिल पे हाथ रख के आंखें बंद करके एक बार मुझे याद कर लेना कि हाँ किसी ने पढ़ाया था। ठीक है, देखिए एक सवाल, ये दूसरा सवाल, ध्यान दीजिए, ये तीसरे तरह का सवाल, ये चौथे तरह का सवाल, पांचवें तरह का सवाल, ठीक है, छठवें तरह का सवाल, सातवें तरह का सवाल, आठवें तरह का सवाल, नौवें तरह का सवाल, दसवें तरह का सवाल। भाई आज की वीडियो अगर आपने देखा मेरे साथ 35 मिनट या 40 मिनट का समय आपने मेरे साथ बिताया, तो क्या बताइए इतने 10 तरह के सवाल मेरे पीछे स्क्रीन पर हैं। आप बताइए क्या ये दसों सवाल आपके लिए एक एक सेकंड का काम है कि नहीं? इसमें से कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जिसको आप एक सेकंड के अंदर कर नहीं लेंगे। आप अपनी क्षमता को अब आजमाइएगा। आज अभी कॉपी कलम बिना खोले वीडियो रोक दो, देखना रोक दो, तुम इसका उत्तर बोल सकते हो मुंह से, इसको देखते बोल सकते हो, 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 बोल सकते हो। इन दस के दसों सवालों का जवाब मुंह से धड़ाक धड़ाक बोल दोगे। अगर मैं सामने रहता तुम्हारे पूछता तो तुम धड़ाधड़ धड़ाधड़ बोलते, बोलते कि नहीं बोलते?
वीडियो कॉल पे अगर हमसे जुड़े रहते तो भी धड़ाधड़ मैं पूछता तो तुम कहते हाँ हो जाएगा, शोर करके चिल्ला के कहते हैं बच्चे हमारे क्लास में, हाँ हो जाएगा हो जाएगा सर। हमको डांट डांट के माइक बंद कराना पड़ता है, सच बता रहा हूँ। तो मेरे प्यारे छात्रों, वीडियो पीछे करना, फ़ोन नंबर मेरा दिया हुआ है यहाँ पर, एक बार संपर्क करना, वीडियो कॉल पे जुड़ो। हाँ वीडियो कॉल पे जुड़ो, तुम्हारे लिए बहुत अच्छा क्लास में है। एक दो तीन चार पाँच, हाँ दस अंक का नंबर है, फ़ोन करना। नहीं उठेगा नाराज़ मत होना, व्हाट्सएप पे लिख देना सर मुझे आपका क्लास देखना है, वीडियो कॉल वाला पाँच दिन वाला क्लास लेना है, लिख देना। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो ट्रस्ट करते हैं इतना ज़्यादा कि डेमो क्लास ज्वाइन नहीं करते हैं, सीधे फीस पे करते हैं, सीधे आ जाते हैं मेन बैच में, जहां कोर्स मैं चला रहा हूं, एक लाइन से चला रहा हूं, हर पेज हर एक्सरसाइज टच कर रहा हूं। तो ये फ़ोन नंबर आपके फ़ोन का व्हाट्सएप मैसेज का इंतज़ार कर रहा है और इन सवालों को देख करके आपका दिल, आपका दिमाग दोनों गदगद हो रहा होगा कि हे भगवान, इसको देख के जी घबराता था, लेकिन अब इसको देख के इसका उत्तर बताने के लिए जी ललचा रहा है। कितना अच्छा लगा comment में ज़रूर बताना बेटा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय, टेक केयर।